नमस्ते। सो, आज मैं आपसे डिस्कस करने जा रहा हूँ Rajasthan Rent Control Act 2001। 2001 में एक Act आया जिसका नाम दिया गया Rajasthan Rent Control Act. तो ऐसा नहीं है कि राजस्थान में जो रेंट कंट्रोल का Act है वो 2001 में ही आया। 2001 से पहले भी एक Act था जो कि एग्जिस्टेंस में था, जिसका नाम था Rajasthan Premises Control of Rent and Eviction Act 1950। 1950 का ये जो Act था Rajasthan Premises Control of Rent and Eviction Act 1950। तो इस Act से सारी चीज़ें पहले गवर्न हो रही थी, लेकिन 2001 में ये जो Act आया ये नया आ गया, तो उसको रिप्लेस कर दिया गया और उसको रिप्लेस करके ये नया Act आ गया 2001 में। अब बात आती है राजस्थान रेंट कंट्रोल जो Act है 2001 का, इसको लाने का क्या पर्पज़ रहा होगा, क्यों लाया। तो इसका जो प्रियम्बल है या ऑब्जेक्ट है जो यहाँ बेर Act के अंदर भी लिखा हुआ है, उसमें लिखा हुआ है to eviction from certain premises, control of eviction from certain premises. पहला चीज़ क्या होता है एविक्शन? एविक्शन का मतलब होता है खाली करवाना या बेदखल करना। तो अगर आपको किसी किराएदार को घर खाली करवाना है तो आप किस तरह से खाली करवा सकते हैं, वो कौन-कौन से ग्राउंड्स हैं वो इसमें बता रखें। या फिर किसी व्यक्ति कोई किराएदार है, आप उससे कोई मकान खाली करवा रहे हैं तो किराएदार के क्या-क्या राइट हैं, क्या वो खाली करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, उस तरह की बातें इसमें हैं। फिर इसमें आती है रेंट। रेंट जो है सर्टेन Premises के रेंट के लिए कि जो रेंट है वो कितना होना चाहिए, कितना नहीं होना चाहिए। उसके बाद इसमें जो तीसरी बात है वो है letting out of certain premises का मतलब अपन किराए पे देते हैं कोई ज़मीन, कोई घर, कोई मकान, कोई दुकान, तो वो किराए पे किस तरह से दी जानी चाहिए। ज़मीन नहीं आएगी यहाँ पे, यहाँ पे सिर्फ प्रॉपर्टी वो आएगी जहाँ पे या तो कोई रेजिडेंशियल पर्पज़ है या उसका कमर्शियल पर्पज़ है। जो लैंड होती है उसका कोई कमर्शियल पर्पज़ नहीं हो सकता है, कोई रेजिडेंशियल पर्पज़ के लिए काम नहीं आ सकता ना। तो उस जो कोई ज़मीन होती है उस पर कोई रह नहीं सकता। सिंपल अगर एक कोई लैंड है तो वहाँ कोई रह नहीं सकता, उसके लिए फिर वो lease वाले जो प्रोविजंस हैं वहाँ transfer of property act जो है उसमें अप्लाई हो जाते हैं। तो राजस्थान रेंट कंट्रोल में सिर्फ रेजिडेंशियल पर्पज़ या कमर्शियल पर्पज़ के लिए रेंट पे अगर आप कोई Premises लेते हैं तो उनके लिए चीज़ है। तो इसमें पहली चीज़ मैंने आपको बताई that is eviction. दूसरी चीज़ कि रेंट डिसाइड करना है, कितना रेंट होना चाहिए कितना नहीं होना चाहिए, वो सारी बात। और तीसरी है to letting out. Letting out का मतलब क्या होता है कि आप आपकी जो प्रॉपर्टी है जो कमर्शियल या रेजिडेंशियल पर्पज़ के लिए आप दे रहे हैं, आपके Premises को, आपकी जगह को, वो दे सकते हैं तो किन प्रोविजंस पे दे सकते हैं, क्या ग्राउंड्स है, क्या ग्राउंड्स पे दे सकते हैं, that is letting out. अपने घर के भी आगे लिख देते हैं टू लेट, इसका मतलब कि हम किराए पे देने को चाहते हैं, हमारी जो जगह है आप किराए पे ले सकते हैं, तो that is to late. तो लेटिंग फॉर Premises भी इसमें इंक्लूड है। तो इसका एक ऑब्जेक्ट हो गया एक तरह से। तो तीन ऑब्जेक्ट जो मैं आपको बता चुका हूँ।
आगे इसमें बात आती है कि इसका जो इनेक्टमेंट डेट है या एनफोर्समेंट डेट है ये कब है। जो इनेक्टमेंट डेट है इस Act की वो है 25 फरवरी 2003। अब इसमें एक बात आपको ये समझने की है कि इनेक्टमेंट डेट क्या होती है। इनेक्टमेंट डेट जो होती है जिस दिन प्रेसिडेंट या गवर्नर किसी भी Act बिल को पास कर देते हैं, अपनी एसेंट दे देते हैं। तो ये जो एसेंट देने का काम है ये अपने constitution of India के हिसाब से चलता है। Rajasthan Rent Control Act है तो ये एक राजस्थान का Act है, मतलब राजस्थान की टेरिटरी में ही अप्लाई होगा, ये ऑल ओवर इंडिया अप्लाई नहीं होगा। तो ये एक तरह से स्टेट का लोकल law हो गया। तो स्टेट का अगर लोकल law है तो यहाँ पे जो अपनी एसेंट देंगे वो गवर्नर देंगे, क्योंकि Constitution में लिखा हुआ है कि एसेंट जो है गवर्नर देता है। आर्टिकल नंबर 200 है उसके लिए एसेंट ऑफ the bill जो कि बात करी है, जिसमें गवर्नर अपनी एसेंट देता है किसी भी स्टेट को, किसी भी स्टेट बिल जो स्टेट में कोई भी law अप्लाई करना है तो उसको उस बिल को एसेंट देता है गवर्नर। बात आती है कि ये जो बिल आया ये 2001 में आया, लेकिन इसकी जो एसेंट मिली है वो 2003 में मिली, जो कि 25 फरवरी 2003 को मिली। तो ये जो तीन साल का टाइम था ये कहाँ लग गया, अगर मैं इस बारे में बात करूँ तो ये आपको समझना ज़रूरी है। क्या हुआ था कि जब गवर्नर को ऐसा लगता है कि कोई भी ऐसा बिल है जो हाई कोर्ट की पावर को डेरोगेट कर सकता है या इन्फ्रिंज कर सकता है, या फिर जो पावर्स दे रखी है उनके अकॉर्डिंग नहीं होगा, जो बिल में कोई भी राइट्स या ड्यूटीज़ बता रखी है या बिल में कोई भी जो बात लिखी है वो हाई कोर्ट की पावर के डेरोगेट हो सकती है, हाई कोर्ट की पावर के अगेंस्ट हो सकती है, हाई कोर्ट को कुछ कन्फ्यूज़न हो सकता है। तो गवर्नर को अगर ऐसा लगता है तो वो उसके पास पावर है कि वो उस बिल को एसेंट ना दे उस बिल पे, मतलब अपनी सहमति ना दे, अपनी कंसेंट ना दे, उस बिल को Act ना बना, उस बिल को पास ना करे और वो प्रेसिडेंट को ट्रांसफ़र कर दे, प्रेसिडेंट को रेफ़र कर दे। तो ये सारी बात आर्टिकल नंबर 200 of the constitution of India में ये बात लिखी है। 200 नंबर का जो आर्टिकल है उसमें ये पूरी बात लिखी है कि गवर्नर को लगता है कि वो हाई कोर्ट की कोई पावर इन्फ्रिंज हो सकती है किसी भी बिल से, तो वो उसको पास नहीं करेगा, वो प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया को रेफ़र कर देगा। प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया जो है वो अपनी उस बिल पे कंसेंट दे सकते हैं अगर उनको लगता है तो बिल सही है, वो अपनी एसेंट दे सकते हैं। तो जो Rajasthan Rent Control Act 2001 है इसमें भी यही सेम बात हुई है। प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया ने अपनी कंसेंट दी है, अपनी एसेंट दी है, यहाँ पे गवर्नर ने दी है। ये एक स्टेट law का मैटर है, ये एक लोकल law है, राजस्थान का मैटर है, सिर्फ राजस्थान के टेरिटरी में एप्लीकेबल होने वाला है, लेकिन जो एसेंट दी है वो प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया ने दी है। तो इसलिए जो है यहाँ पे टाइम लगा इसको एसेंट देने में। तो जो इसकी एसेंट वाली जो डेट है that is 25 फरवरी 2003 और जो इसकी एनफोर्समेंट डेट है वो है एक अप्रैल, फर्स्ट ऑफ अप्रैल 2003, 2003 एक अप्रैल को इसको एनफोर्समेंट में ला दिया गया। उस दिन से ये फोर्स में आ गया, उस दिन से सारा जितनी भी प्रोसीजर थी वो इस Act के अकॉर्डिंग चली गई।
बात आती है इसमें अब कि इसमें कितने चैप्टर्स हैं, कितने शेड्यूल हैं, कितने सेक्शंस हैं। तो इसमें टोटल नंबर जो चैप्टर्स हैं वो हैं टोटल सात। टोटल सात चैप्टर्स के अंदर ये डिवाइड है पूरा Act. और टोटल नंबर जो सेक्शंस हैं वो हैं थर्टी टू, बत्तीस सेक्शंस इस पूरे Act के अंदर दे रखे हैं और चार शेड्यूल इसके Act के अंदर दे रखे हैं, चार शेड्यूल। और जो इम्पोर्टेंट चीज़ है वो ये है एक कि इसमें जो लास्ट अमेंडमेंट हुआ, जो बहुत अच्छा बहुत बड़ा अमेंडमेंट हुआ, वो हुआ है 2017 में। लास्ट 2017 में इसमें अमेंडमेंट हुआ और उसमें rent authority नाम से एक पोस्ट क्रिएट की गई और उस पर्सन को अपॉइंट किया गया जो सब डिविजनल ऑफिसर होता है एक पर्टिकुलर एरिया का, वो एज ए rent authority कहलाएगा। तो ये जो है लास्ट अमेंडमेंट है इस Act में, और जो कि मैं आपको बता चुका हूँ इसमें इंपॉर्टेंट चीज़ें वो यही हैं कि इसकी जो एसेंट है वो प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया ने दी है, इसकी इनैक्टमेंट डेट, इसकी एनफोर्समेंट डेट जो कि 25 फरवरी 2003 है और 1 अप्रैल 2003 है। इसके बाद इसमें टोटल नंबर सा, सात चैप्टर्स हैं और इसके बाद टोटल 32 सेक्शंस हैं और चार शेड्यूल हैं। तो ये है इसका बेसिक ओवरव्यू। अब मैं इसमें आपको एक सेक्शन नंबर वन और बता देता हूँ कि सेक्शन नंबर वन क्या कहता है। सेक्शन नंबर वन में बात करी है कि अगर इस Act को अप्लाई करना है कि इसकी एप्लीकेबिलिटी कहाँ कहाँ है, पूरे राजस्थान में तो अप्लाई होगा कि इसमें भी बता रखा है section 1 में कि कहाँ कहाँ अप्लाई होगा, क्योंकि राजस्थान में तो हम अप्लाई होगा हम इसलिए समझ रहे हैं क्योंकि राजस्थान का एक लोकल law है, तो लोकल law राजस्थान की टेरिटरी में होगा। लेकिन सेक्शन नंबर वन में इन्होंने स्पेसिफिक कर दिया कि कहाँ कहाँ अप्लाई होगा। तो सेक्शन नंबर वन में इन्होंने लिख दिया है कि जो भी म्यूनिसिपल एरिया जो डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर के अंदर होता है उन सारे म्यूनिसिपल एरिया में ये एप्लीकेबल होगा। डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर मतलब एक डिस्ट्रिक्ट है, एक ज़िला है, उसका एक हेडक्वार्टर है, उस हेडक्वार्टर के अंतर्गत, उस डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर के अंतर्गत, उस ज़िले के हेडक्वार्टर के अंतर्गत जितने भी म्यूनिसिपल एरिया आ रहे हैं, जो भी नगर निगम, नगर पालिका या नगर परिषद जो भी आ रहे हैं, उन सब में ये एप्लीकेबल होगा। और राजस्थान गवर्नमेंट अगर चाहे तो वो नोटिफिकेशन से अदर जो म्यूनिसिपल एरियाज़ हैं उन पे भी अप्लाई कर सकती है। तो अदर म्यूनिसिपल एरियाज़ में कौन आ जाएंगे? अदर म्यूनिसिपल एरियाज़ में आपकी पंचायत आ जाएगी और ब्लॉक लेवल पे जितने भी आपके गवर्नमेंट जो एग्रीकल्चर वाले जितने भी रिलेटेड होते हैं, जैसे जिला परिषद है और जिला पंचायत और जो भी जिस तरह की होती हैं पंचायत समिति, तो इस पं, नगर जो होती है अपने क्या बोलते हैं जिला परिषद और पंचायत और एक नगर परिषद, that is मैं भूल रहा हूँ इसको, पंचायत समिति, पंचायत समिति, जिला परिषद और सबसे जो नीचे आता है वो आता है इसमें सरपंच, जिसको जहाँ पे सरपंच अपॉइंट होता है वहाँ पे। तो उन तीन जगह भी ये पंचायत जिसको हम कहते हैं, तो पंचायत, नगर जिला परिषद सबसे ऊपर होता है इसमें, उसके नीचे जो आता है वो आता है अपना पंचायत समिति और सबसे नीचे आता है पंचायत। तो इन तीनों जगह भी ये जो म्यूनिसिपल एरिया है यहाँ पे भी ये अप्लाई हो जाएगा। नोटिफिकेशन जो है स्टेट गवर्नमेंट दे सकती है और 2003 में ही स्टेट गवर्नमेंट ने नोटिफिकेशन इशू कर दिया था। तो आज की डेट में ये जो पूरा Act है ये पूरी राजस्थान में जितनी भी म्यूनिसिपल एरियाज हैं सब पे ये अप्लाई होता है। तो hope you like this video, thank you.